दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले इसे पैकिंग बिजनस आइडिया के बारे में जिसमें आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको लूज में पोड़क्ट मिल जाएगा और साथ में इस तरह से पैकिंग आपको करना है और यहाँ पर पैकिंग करने के लिए यह सीलिंक मसीन की जरूरत पड़ेगी अगर यह वाला सीलिंग मसीन नहीं है तो कोई दिक्क्त नहीं है विडावट सीलिंग मसीन के भी आप कर सकते हो वीडियो को सूरुछ लेकर लाश्तिक ध्यान से देखेगा दोस्तों अगर आप इस बिजनस को करते हो तो मैं गारंटी के स यहां पर आज। लोटे कर दो करते हैं बेडियों करते हैं यहां पर आज के डेट में और आप पैकिंगी बीजनस शुरू चुरू करते हो तो यहाँ पर सबसे बड़ी profit होती है सबसे बड़ा plus point तो ए है कि यहाँ पर profit तो ज़्यादा होता ही है साथ में अगर आप माल लीजे 20 उरुपे का कोई product pack कर रहे हो तो वहाँ पर आप उसका rate 15 उरुपे रख सकते हो 18 उरुपे रख सकते हो 14 उरुपे रख सकते हो 10 उरुपे रख सकते हो फिरी में दे सकते हो किसी का ना किसी ब्यक्ती का ना किसी customer का ना किसी company का ना किसी agency का ना किसी भी दुकानदार का कोई pressure नहीं रहेगा आपके उपर कि क्यों आप इस पुड़ट का रेट इतना रुपया प्रेंट कर रहे हो या फिर आप इतना ले रहे हो क्योंकि पुड़ट तो आप खुद से बनाए हो खुद से मैनुफेक्चर किये हो तो वहाँ पर टोटल डिपेंड आपके उपर करेगा कि आप इस पुड़ट का रेट क तो आट सो में आपको पंदरा सो पीस में मिल जाएगा और यहां पर जो पॉड़क्ट का डिमांड काफी ज्यादा होता है चुकि मैंने यहां पर जो ले करके आया है यह वाला सिंपल सा है लेकिन दूसरा वाला लेंगे तो इसमें आपको थोड़ा सा सो या डेड़ सो रुपे ज्यादा कोश्टली पड़ेगा और उसकी क्वाल्टी भी अच्छा रहेगा और यहां पर यह वाला पॉलिथीन में अलग से पैक रहेगा जो की यह लूज है यहां पर आपको पंदरा सो पीस का एक कट्टा मिल जाएगा और यहां पर दोस्तों आप आपको टोटल 800 रुपे मात्र देना होगा और आपको इससे पैकिंग कैसे करना है देखे दूस्तों अगर आपके पास इस सीलिंग मसीन है तो 800 रुपे में आपको यह मिल जाएगा अगर ले लेते हो तो बढ़िया है प्रोफेशनल थोड़ा हो जाएगा अन्य था आप जो जो की बिसनस से स्टाट कर सकते हो और जो की पालिथीन की बात किया जा जाए तो पहले मैं बताता हूँ आपको संगता से करना है पासे के सीलिंग मसीन कुने ले लिजा ठीक उसके बाद दोस्तों आपको इस तरह का polythene जो मिल जाएगा नो यहाँ पर इस तरह का polythene आपको मिल जाएगा आपको करना क्या है कि सब कुछ मैं बताऊंगा आपको लंबा वाला polythene लेना है देखिए इस size में आपको करना क्या है कि इस size का polythene लेना है और एक side से आपको ज ैटो मतलब च्हूंगं मार्केट में पूरा साल के बार हो महीना वाला पृड़क्ट है दोस्तวย का आइटम है यहां पर यह उच्वंगम जो है ना आपको इसमें कितना भरना है बीस पीस इसमें करना है दोस्तों इसमें बीसपीस इसे करना क्या है कि इस मेशीन से से इस तरह से सेल कर देना है चुकि इस समय लाइट नहीं है नहीं तो यहां पर मैं सेल कर करके आपको दिखा देता है तो बीश पीस प्याइट का यहाँ पर लागत होगा 10 रुपे 50 पैसा ठेंगा यानि आपको 800 रुपे में 1500 पीस मिल ला है और यहाँ पर 10 पीस सोरी 20 पीस अगर इसमें फिल करते हो तो लगभग 11 रुपे लागत लगेगा एक पैकेट पूरा तैयार हो जाएगा मतलब पैक हो जाएगा 11 रुपे में अब होलसेलरों को इससे बेचना है 15 रुपे में और 4 रुपे परती पीस के इसाब से आपको प्रोफिट होने वाला है जैसे माल यह आप 15 रुपे में सेल करते हो और अगला बेच करके इससे 20 रुपे कमाएगा तो दोस्तों यहाँ पर जो है कि आपका प्रोफिट 4 रुपे का ह हो रहा है और एक पीस बेचनी पर चार रूके का जो है कि दिन लगेगा कि adesso करने के इस यहां पर जब आप पॉल्सेलरों को आफ ही दिन مले लेगा है क्योंकि दोस्तों यहां पर इस product का demand काफ़ी ज़ादा रहता है और यहां पर profit भी अच्छा खासा होता है तो दुस्तों आप कभी भी business करिए तो wholesale में करिए और wholesalers से संपर्क करिए तो वहां पर product आपका तेजी से और दोस्तों बात किया जाये अगर यहां पर आप 15 नहीं बेच रहे हो तो दोस्तों 11 रुपया लागत है लुश्तों दो रुपया रख करके आप 13 रूपया में आप सहर कर देते हो तब यहं पर आपको अच्छा खासा प्रोफिट होगा क्योंकि दोस्तों अगर एक दिन में 10 पेटी बिक जाता है तो दोस्तों यहां पर आपका बहुत एजली 2000 रुपे का प्रोफिट हो जाएगा अब बात किया जाए यहां पर पूजी का कितना लगेगा तो दोस्तों यहां पर 800 रुपे प्रती पेटी मिलने वाला है तो इसमें आपको कम से कम 10 पेटी एक बार जो है क यह कि आप जो है कि इसमें 20 पीस ही फिल करें आप इसमें 30 पीस भी इसे बड़ा भी पॉलिथिल ले करके आप 50 पीस का भी पैकेट बना सकते हो आप अपने अनुसार काल्कुलेशन करके जो है कि उसी के इसाब से इसमें आप इसका रेट फिक्स करके मार्केट में सेल कर सकत या फिर एड्रेस अगर आपके घर से जादा दूर है तो आप एक काम करिए कुछ नहीं आप अपने नजदीकी मार्केट में चाहिए और वहां से आप लूज में जो है कि आप इसे ले सकते हो देखिए बिगेस्ट टैटो नाम से है और कंपनी जो है न कंपनी कैम को कंपनी है कि मार्केट में पुरा फेमस कंपनी है ऐसा नहीं है कि ओल्ड कंपनी है मार्केट में कैम को कंपनी जो है कि काफी दिन से चल ला है बहुत पुरानी कंपनी नहीं है और यहां पर इस कंपनी का प्रोड़क ले करके आप जो है कि पैकिंग करके इस पूड़क का बिजनस कर सक अबला दो बस आज की इतना कोई भी डाउट है कुछ भी पॉइंट मिस्स हुआ तो वीडियो की में शाया तो